आज के हमारे इस वीडियो का topic what is difference between shunt trip and UV trip, मतलब कि shunt Trip और UV Trip में क्या अंतर होता है। दोस्तों आज का ये टॉपिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका जो जवाब है वो काफी ज्यादा सिंपल है। अगर हम बिना ज्यादा देरी करे डायरेक्ट वीडियो स्टार्ट करें तो दोस्तों देखिए सिंपल सी बात है, जैसा कि आप सभी को पहले से ही पता है कि हमारे जो भी सर्किट ब्रेकर होते हैं, चाहे आप किसी एमसीबी की बात करो, एमसीसीबी की बात करो, चाहे ACB की बात करो, ये सभी सर्किट ब्रेकर कुछ प्रोटेक्शन अपने साथ में देते हैं। जैसे अगर हम एमसीबी की बात करेंगे तो वह भी आपको शॉर्ट सर्किट, ओवरलोड इनसे प्रोटेक्शन देती है। इसी तरीके के एमसीसीबी जो होती है, एमसीसीबी में भी आपको शॉर्ट सर्किट, ओवरलोड ये दोनों तो प्रोटेक्शन सब में ही मिलती है। लेकिन इसके साथ साथ जैसे जैसे सर्किट ब्रेकर एडवांस होते हैं, जैसे एमसीबी के बाद में जब हमारी एमसीसीबी आती है तो इसके अंदर हमें कुछ और एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन मिल जाती है, जैसे कि ओवर वोल्टेज की भी इसके साथ में आती है। तो ऐसे ही जितने सर्किट ब्रेकर हमारे एडवांस होते जाते हैं उनमें अलग अलग प्रोटेक्शन हमें मिलती है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जो भी हमारी एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन हमें मिलती है, जैसे कि हमारी shunt Trip की हो गई, under voltage की हो गई, ये जितनी भी प्रोटेक्शन होती है इसके लिए सर्किट ब्रेकर के अंदर एक अलग से कॉइल को लगाया जाता है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये हमारी एक कॉइल है, ये हमारी कॉइल है। तो यह जो हमारी कॉइल होती है ये हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार हमारे सर्किट ब्रेकर में लगाई जाती है। आप सभी ने ऑलरेडी आपकी ACB के अंदर भी इस तरह की कई relay को देखा होगा, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है कि आखिरकार ACB में कौन कौन सी relay लगी रहती है और उनका क्या क्या काम होता है। आप वह वीडियो भी एंड स्क्रीन जाके चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कई सारे लोगों को यह नहीं पता कि एमसीसीबी भी हमारी होती है, उसके अंदर भी हमारी relay को लगाया जाता है। अगर आपने अभी तक ऐसी एमसीसीबी नहीं देखी है तो मैं आपको इमेज में एमसीसीबी दिखा रहा हूँ, आप वहां पे देख सकते हो। उस एमसीसीबी के साइड से हमारे वायर निकल रहे होंगे, तो यह जो एक्स्ट्रा वायर है यह हमारी इन relay के ही होते हैं। तो अब आपको पता चल गया कि हमारी जो एमसीसीबी होती है इसमें भी हमारी relay लगी होती है। तो अब सवाल यही आ रहा होगा आपके मन में कि आखिरकार ये relay क्या है, कैसे हमारे shunt Trip UV Trip हमें मिलता है, तो इसको भी हम समझ लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, अगर आप चाहे shunt Trip की बात करो चाहे UV Trip की बात करो, जैसा कि मैंने आपको बताया इनके ट्रिप के लिए हमें एक अलग से कॉइल लगानी पड़ती है। आपको एक बात हमेशा ध्यान रखनी, जो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हमारी ओवर करंट हो गया, शॉर्ट सर्किट करंट हो गया, ये हमारे सभी सर्किट ब्रेकर में पहले से इनबिल्ड होती है। लेकिन जैसे जैसे हमें एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन की जरूरत होती है तो उस एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन को लेने के लिए हम अलग अलग relay को लगाते हैं। जैसे कि अगर हमें UV Trip से प्रोटेक्शन चाहिए तो हम वहाँ पे एक यूवी relay लगा देंगे। इसके अलावा अगर हमें कभी shunt Trip से प्रोटेक्शन चाहिए तो आपने सुना होगा shunt coil लगा देंगे, या फिर इसे हम शंट relay भी बोल देते हैं। तो इस तरीके से हम अलग अलग relay को हमारे सर्किट ब्रेकर में लगा रहे होते हैं। लेकिन अब हमारा आखिरी सवाल आता है कि हमने अलग से relay तो लगा ली, मतलब कि अब हमें shunt Trip से प्रोटेक्शन तो मिलने लग गई और हमने यूवी relay भी लगा दी जिससे हमें UV Trip से भी प्रोटेक्शन मिलने लग गई, लेकिन आखिर इन दोनों में डिफरेंस क्या है? आखिर shunt Trip हमें किससे प्रोटेक्शन देती है और यूवी जो ट्रिप होती है ये हमें किससे प्रोटेक्शन देती है? तो सबसे पहले बात करते हैं हम UV Trip की। तो दोस्तों देखिए, UV Trip के तो नाम से ही आपको पता चल जाएगा, इसकी फुल फॉर्म होती है हमारी under voltage trip. तो अगर हमारी सिस्टम में हम UV coil को लगाते हैं और उस कॉइल की मदद से जब हमें UV Trip मिलती है तो इसका मतलब क्या हुआ, वह हमें under voltage से ट्रिप पर प्रोटेक्शन दे रही है। हम सभी को जैसे पता भी है कि हमारे जितने भी लोड है अगर हम उसको under voltage पे चला देंगे तो हमारे जो लोड है वह लोड खराब हो सकते हैं। तो इसीलिए हम कभी भी हमारे लोड को, हमारे डिवाइसेस को कम वोल्टेज नहीं देना चाहते। तो इसी प्रोटेक्शन के लिए हम सर्किट ब्रेकर में यूवी relay लगाते हैं, जिससे हमें UV Trip की प्रोटेक्शन मिल जाती है। लेकिन फिर अगला सवाल आता है, फिर shunt Trip का क्या काम होता है? तो दोस्तों देखिए, जो हम shunt coil लगाते हैं, जिसे हम कई बार शंट relay भी बोल देते हैं, तो दोस्तों देखिए ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपको आपके सर्किट ब्रेकर को किसी भी एक्स्ट्रा सर्किट से जोड़ना है और ट्रिप कराना है तो आप shunt Trip को लगा सकते हो। जैसे उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आप चाहते हो कि आपका जो ब्रेकर है वह सर्किट ब्रेकर आपके घर में लगे या इंडस्ट्री में लगे, जो स्मोक डिटेक्टर है जो हमारे धुएं को सेंस करते हैं, या फिर कभी हमारी आग लगे तो स्मोक डिटेक्टर जो सेंस कर लेता है, उसके डिटेक्ट करने के बाद में अगर हमारा सर्किट ब्रेकर हम ट्रिप कराना चाहते हैं तो उस केस में हम shunt Trip को लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं और उदाहरण दूं तो हम सभी के इंडस्ट्री में डीजल लगा रहता है जो कि पावर बैकअप के लिए होता है, जिसे डीजल जनरेटर कहा जाता है फुल फॉर्म में। तो इस डीजल जनरेटर के अंदर भी हमें कई सारी चीजों का ध्यान रखना होता है कि कहीं हमारा डीजल जनरेटर जो है इसके अंदर जो एयर फिल्टर है वो एयर फिल्टर तो चौक नहीं हो गया, तो हम चाहें तो हमारा इलेक्ट्रॉनिक एयर फिल्टर लगा सकते हैं और उसके बाद में अगर हमारा एयर फिल्टर चौक हो जाएगा तो वहां से सिग्नल हमारे shunt coil को जाएगा और shunt coil हमारे सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करा देगी। इसके अलावा दोस्तों shunt Trip को shunt coil को और भी जगह उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि एक और मैं उदाहरण दूं कंप्रेसर का, तो हम सभी को पता है कि कंप्रेसर को कूलिंग काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कंप्रेसर का टेम्परेचर कुछ हद तक बढ़ जाएगा तो वह हमारे एयर कंप्रेसर को खराब कर सकता है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम एयर कंप्रेसर के वहां पे एक थर्मोस्टेट लगा सकते हैं जिसकी मदद से हमारा टेम्परेचर सेंस होता रहेगा और हम एक लिमिट लगा देंगे कि उस लिमिट से ज्यादा अगर हमारा टेम्परेचर जाता है तो उस केस में हम हमारी shunt coil को सिग्नल दे देंगे और हमारी shunt Trip हमारे ब्रेकर को ट्रिप करा देगी। इसी तरह हम इमरजेंसी बटन लगा सकते हैं कि हमारी मशीन पे काम करते समय अगर कोई दुर्घटना होती है तो उस केस में कोई भी आदमी अगर उस इमरजेंसी बटन को दबा दे तो भी हमारा सर्किट ब्रेकर ट्रिप हो जाए। तो दोस्तों सिंपली बस आपको इतना सा ध्यान रखना है कि shunt Trip का इस्तेमाल हम किसी भी एक्सटर्नल प्रोटेक्शन के लिए कर सकते हैं। हम कहीं से भी रिमोटली हमारे सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करा सकते हैं। हमें सर्किट ब्रेकर के पास में आके इस ऑफ के बटन को दबाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कहीं पर भी इमरजेंसी है हम वहीं से ही ब्रेकर को ट्रिप करा सकते हैं shunt Trip की मदद से। और बात रही UV Trip की, जो कि under voltage trip होता है, तो इसके नाम से ही पता चलता है कि ये हमारे सर्किट ब्रेकर को हमारे under voltage पे ट्रिप करा देता है ताकि हमारे जो लोड है सर्किट ब्रेकर जुड़े हुए उसको कम वोल्टेज नहीं मिले और वो सेफली चलते रहे। तो दोस्तों यही मुख्य डिफरेंस था हमारा shunt Trip और under voltage trip के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपके इन दोनों के बीच में अंतर पूरी तरह से क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके अभी भी इस वीडियो के प्रति या इलेक्ट्रिकल जुड़े सवाल रह गए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट के बता सकते हैं। इलेक्ट्रिकल पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।